नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत करता हूं मैं आपका हमारे YouTube channel study exam academy. जो भी current affairs के लिए राजस्थान पीसीएस कोई भी एग्ज़ाम हो या गवर्नमेंटल एग्ज़ाम हो, पटवार ले लो, पुलिस और रेलवे, ये सारे एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण current affairs का क्विज हमने चलाया ही है। और कल का वीडियो मैंने, मैं उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा आपको। क्वेश्चन भी बहुत अच्छे हैं भैया, आप एक बार ज़रूर पढ़ें इनको, ताकि आपको जो भी आने वाला एग्ज़ाम है उसमें इसमें आपको सहायता हो। इसलिए आज तारीख 22 सितंबर 2020 के जो भी current affairs के क्वेश्चन बन सकते हैं वो आज मैं लेकर आया हूँ। चलेगा, पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने महिलाओं की दयनीय स्थिति के कारण बलात्कार को राष्ट्रीय आपातकाल घोषणा की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, बलात्कार को राष्ट्रीय आपातकाल घोषणा करने वाला देश कौन सा है? तो लाइबेरिया। ध्यान रखें आप, लाइबेरिया एक देश है जो कि अफ्रीकी देश है। कौन सा देश है? अफ्रीकी महाद्वीप का देश है। अफ्रीकी महाद्वीप का देश है लाइबेरिया। और लाइबेरिया में महिलाओं की दयनीय स्थिति के कारण बलात्कार को राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी है। लाइबेरिया का नाम आया तो लाइबेरिया की आप राजधानी जरूर याद रखें। आजकल राजधानियाँ वही आती है जो कि वर्तमान में ज़्यादा मुद्दे उसके चल रहे हो। तो लाइबेरिया की आप राजधानी याद रखें मोनरोविया। नाम एक बार पुनः बोल रहा हूँ मैं, मोनेवोरिया, मोनरोविया, एक बार पुनः बोल दिया है मैंने नाम। लाइबेरिया की राजधानी है मोनरोविया। तो आप लाइबेरिया की राजधानी याद रखें, अफ्रीकी देश है कि, और इसने लाइबेरिया ने महिलाओं की दयनीय स्थिति के कारण बलात्कार को राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा में रख दिया है। तो ये क्वेश्चन आपको समझ आया। दूसरा क्वेश्चन लेता हूँ मैं। सेकंड क्वेश्चन है, विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? भैया देखें, विश्व बांस दिवस, विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व बांस दिवस 18 सितंबर को मनाया जाता है। देखें बांस, बांस की बात आई है तो ये एक तो पेड़ नहीं है भैया, ये एक प्रकार का घास है, ये भी ध्यान रखें आप, ऑप्शन में आ सकता है निम्न में से कौन सा घास का प्रकार है, तो आप याद रखें बांस एक पेड़ नहीं होकर घास है। और बांस है तो बांस दिवस कब मनाया जाता है? 18 सितंबर को मनाया जाता है। बांस उत्पादन की बात आ जाए, यहाँ बांस का नाम आया तो बांस उत्पादन में भारत चीन के बाद, भारत चीन के बाद दूसरे स्थान पर रखता है। सर्वाधिक बांस उत्पादन में भारत चीन के बाद दूसरा उत्पादन करता है। और 2021 का जो बांस सम्मेलन होगा, बांस का सम्मेलन भी होता है, और 2021 का जो बांस सम्मेलन होगा भैया कहाँ होगा? ध्यान रखें आप, ताइवान। नाम याद रखें ताइवान। 2021 का बांस सम्मेलन कहाँ होगा? तो ताइवान होगा। विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? तो 18 सितंबर। इस बार 18 सितंबर की थीम क्या है ये भी आप याद रखें, तो बम्बू नाव, बम्बू यानी होता है भैया बांस, B A M B O O, now N O W, नाम याद रखें भैया, ये पूर्णतः इंपॉर्टेंट है भैया थीम। विश्व बांस दिवस की थीम क्या है? बम्बू नाव। और इस बार 18 सितंबर 2020 को मनाया गया है। बांस एक प्रकार का घास है। बांस उत्पादन में भारत चीन के बाद दूसरा स्थान रखता है। 2021 में बांस सम्मेलन कहाँ होगा? तो भैया याद रखें ताइवान में होगा 2021 में बांस सम्मेलन। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में चर्चा में रहा फेलुदा। फेलुदा क्या है? इंपॉर्टेंट, आपने एक फालूदा नाम सुना होगा, एक फेलुदा नाम है। फालूदा तो एक खाने की डिश होती है, लेकिन फेलुदा है जो कि ध्यान रखें कोरोना की टेस्ट किट है, याद रखें भैया। हाल ही में चर्चा में रहा फेलुदा क्या है? तो कोरोना की टेस्ट किट है फेलुदा। और फेलुदा ये बनाई किसने, ये भी आप याद रखें। बंगाल के दो व्यक्ति थे, देवज्योति चक्रवर्ती और सोवियत मैती। दो का नाम याद रखें आप, एक बार पुनः बोल रहा हूँ, देवज्योति चक्रवर्ती और शौविक मैती। इन दो लोगों ने क्या बनाया था? ये फेलुदा नाम की किट बनाई है जो कि कोरोना की टेस्ट किट है। और ये दोनों के दोनों लोग कहाँ के थे? तो ये बंगाली है भैया, दोनों के दोनों बंगाली हैं, ठीक है। तो बंगाली लोगों ने क्या बनाया है भैया? फेलुदा बनाया। और फेलुदा का काम क्या है? जो कि कोरोना की टेस्ट किट है। और कोरोना में भी ये ज़्यादातर आरएनए की जांच करेगा भैया। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में राज्य किस राज्य में अन्न उत्सव मनाया गया है? भैया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में अन्न उत्सव मनाया गया है? तो इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखें इसको, मैं बताता हूँ आंसर। तो हाल ही में अन्न उत्सव भैया किस राज्य में मनाया गया है? तो हाल ही में अन्न उत्सव मध्य प्रदेश राज्य में मनाया गया है। मध्य प्रदेश की बात आई है तो भैया मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है। मध्य प्रदेश के सीएम कौन है भैया? शिवराज सिंह चौहान है, जो कि अभी वर्तमान में वहाँ के सीएम है मध्य प्रदेश के। और मध्य प्रदेश की यदि राज्यपाल पूछे तो अभी जो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, उनको मध्य प्रदेश का अतिरिक्त भार दिया गया है। तो वर्तमान में मध्य प्रदेश की राज्यपाल कौन है? तो आनंदीबेन पटेल वर्तमान में मध्य प्रदेश की राजधानी सॉरी राज्यपाल है। मुख्यमंत्री मैंने बता दिया शिवराज सिंह चौहान, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है पेंटागन वेटलैंड। देखिए वेटलैंड, वेटलैंड होता क्या है? ये नम भूमि या इसको एक नाम और जानते हैं, नम भूमि के नाम से जानते हैं या रामसर साइट बोल सकते हैं अपन। तो पेंटागन वेटलैंड कहाँ स्थित है भैया? पेंटागन वेटलैंड है जो कि ब्राज़ील में स्थित है। भैया ये चर्चा में क्यों आया दोस्तों? तो पेंटागन वेटलैंड है जो कि आग लगने के कारण चर्चा में आया है। इस पेंटागन वेटलैंड में बहुत ज़्यादा आग लगने के कारण ये अभी चर्चा में है। इसका कारण आपसे पूछ सकता है कि पेंटागन वेटलैंड कहाँ स्थित है, तो ब्राज़ील में स्थित है। अब वेटलैंड यानी रामसर साइट की बात आई है तो भैया आप एक क्वेश्चन जरूर याद रखें, भारत में कुल कितनी रामसर साइटें हैं? तो 37। अभी वर्तमान में 27 थी, लेकिन इस साल 2020 में 10 और रामसर साइट बढ़ा दी गई है। और वर्तमान में भारत में कितनी रामसर साइट है? तो 37 रामसर साइट है। और यदि राजस्थान में पूछे तो राजस्थान में दो रामसर साइट है, और वो कौन कौन सी है? सांबर और केवला देवी राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान। तो आप पेंटागन वेटलैंड का याद रखें कहाँ पे है, तो ब्राज़ील का है ये पेंटागन वेटलैंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छः, मार्टिन विजेकारा कहाँ के राष्ट्रपति है? भैया क्वेश्चन ये राष्ट्रपति का वहीं का क्वेश्चन आएगा जहाँ अभी वर्तमान में चर्चा का विषय है। तो मार्टिन विजेकारा कहाँ के राष्ट्रपति है ये आपको मैं बताऊं तो मार्टिन विजेकारा पेरू के राष्ट्रपति है। ये चर्चा में क्यों आए? क्योंकि अभी हाल ही में इन पर महाभियोग लगाया गया है। महाभियोग क्या होता है भैया? महाभियोग जो भी राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया हो उसे महाभियोग कहते हैं। भारत में महाभियोग हटाने की प्रक्रिया हमारे संविधान में 61 आर्टिकल आर्टिकल इकसठ में लिखी गई है। तो भारत में यदि पूछे महाभियोग की प्रक्रिया कौन से अनुच्छेद में है तो 61 यानी इकसठ नंबर आर्टिकल में महाभियोग की प्रक्रिया, महाभियोग की प्रक्रिया राष्ट्रपति को हटाने के लिए लाई जाती है। हाल ही में मार्टिन विजेकारा के लिए महाभियोग की प्रक्रिया लाई गई, लेकिन वो असफल रही। और वर्तमान में यदि राष्ट्रपति पूछे तो मार्टिन विजेकारा पेरू के राष्ट्रपति है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सेवंथ क्वेश्चन लेते हैं। सेवंथ क्वेश्चन है भैया, वेनिस फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ पटकथा लेखन का पुरस्कार किस फिल्म ने जीता है? मोस्ट इंपोर्टेंट लगा ले भैया, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। वेनिस फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ पटकथा लेखन का पुरस्कार द डिसाइपल, याद रखें भैया द डिसाइपल नामक मूवी को मिला है। अब द डिसाइपल ये India की मूवी है भैया, याद रखें किस भाषा में है तो मराठी मूवी है, ये भी आप याद रखें। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि द डिसाइपल किस भाषा की मूवी है तो मराठी भाषा की मूवी है। और द डिसाइपल ने कौन सा पुरस्कार जीता है तो भारतीय शास्त्रीय, भारतीय शास्त्रीय, शास्त्रीय संगीत पर आधारित जो पुरस्कार है वो किसने जीता है? द डिसाइपल में। ये भारतीय शास्त्रीय संगीत पर आधारित बनाई गई है और वेनिस फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ पटकथा लेखन का पुरस्कार जीता है। देखिए यहाँ नाम पैरासाइट का है। पैरासाइट क्या है भैया? 2020 में जो ऑस्कर 2019 के ऑस्कर अवार्ड है उसमें बेस्ट मूवी का अवार्ड किसे दिया गया था? तो पैरासाइट को दिया गया। ये भी याद रखें, ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट मूवी का अवार्ड किसे दिया गया था? पैरासाइट को दिया गया। जोकर क्या है भैया? ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड मिला था जोकिज फिनिक्स को, नाम याद रखें जोकिज फिनिक्स, एक बार पुनः बोल रहा हूँ, जोकिज फिनिक्स को जोकर मूवी के लिए ऑस्कर में सर्वश्रेष्ठ एक्टर का अवार्ड मिला था। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ है, बिल्ली जीन किंग के नाम से किस टेनिस कप का नाम याद रखा गया है? तो बिल्ली जेनिस, जेनिस किंग के नाम पर किस टेनिस कप का नाम रखा गया है? तो ये भैया फेड कप का नाम रखा गया है बिल्ली जेनिस, जेनिस के नाम पर, बिल्ली जे, जीन किंग के नाम पर कौन से फेड कप का नाम रखा गया है। तो आप याद रखें फेड कप। अब भैया ये जो बिली जीन किंग है, ये क्यों चर्चा में आई है? तो ये अमेरिका की एक टेनिस खिलाड़ी है और ये सर्वश्रेष्ठ मतलब फेड कप में सर्वाधिक वो पदक जीतने वाली महिला है। तो कितने पदक जीते हैं इसने? इसने भैया सात बार फेड कप जीता है। कितनी बार? सात बार। अभी वर्तमान में इन्होंने संन्यास ले लिया है, इसलिए इनकी बिल्ली जिन किंग को ये अमेरिका के है, इनको नाम पर फेड कप का नाम रखा गया है, जो कि टेनिस कप है, और इन्होंने सात बार फेड कप का विनर रही है ये। तो नाम याद रखें, Billie Jean King Fed Cup का नाम इनके नाम पर रखा गया है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नौ, भारत के कितने समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल दिया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भैया, भारत के कितने समुद्र तटों को ब्लू ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल? तो भैया आठ जो हमारे भारत के तट है, समुद्री तट, इनको क्या दिया गया है? ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल। ये क्या होता है ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल? तो भैया जो हमारे जो स्वच्छ स्वच्छ समुद्री तट हैं उनको ये अवार्ड दिया जाता है, ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल दिया जाता है। तो भारत में आठ ऐसे समुद्री तट हैं। यदि पूछे फर्स्ट ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल किस देश को दिया गया तो फ्रांस को दिया गया था। नाम याद रखें, फर्स्ट जो पहला ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल है वो फ्रांस को दिया गया है। और सर्वाधिक ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल किसको दिए गए हैं? तो आप याद रखें स्पेन को दिए गए हैं। किसको? स्पेन का। स्पेन का नाम याद रखें, स्पेन को सर्वाधिक ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल दिए गए हैं। हाल ही में भारत के कितने समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल दिया गया है? तो आठ समुद्री तटों को अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल दिया गया है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का अंतिम क्वेश्चन है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य शिक्षक पुरस्कार नीति 2020 को मंजूरी दी है? इंपॉर्टेंट भैया, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य शिक्षक शिक्षक पुरस्कार नीति 2020 को मंजूरी दी है? तो वो राज्य है हरियाणा। हरियाणा ने राज्य शिक्षक पुरस्कार नीति 2020 को मंजूरी दी है। हरियाणा की बात आई है तो हरियाणा की राजधानी भैया चंडीगढ़। हरियाणा के वर्तमान सीएम कौन है? तो मनोहर लाल खट्टर यहाँ के वर्तमान सीएम मुख्यमंत्री है, ये भी आप ध्यान रखें। और हरियाणा ने हाल ही में राज्य शिक्षक पुरस्कार नीति 2020 को मंजूरी दी है। चलेगा, धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं हम अगली क्लास में एक नए क्वेश्चनों के साथ। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, शेयर करें, और यदि अभी तक किसी ने हमारे चैनल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे, जिससे कि उसको न्यू नोटिफिकेशन जल्दी मिलता रहे। तो जय हिंद, जय भारत।